कोरोना महामारी के दौर से इस बार आदिवासी बागली विधानसभा भी अछूती नहीं रही। लगातार क्षेत्र में कोरोना संक्रमण फैल रहा है, साथ ही कोरोना पेशेंट भी निकल रहे हैं। लेकिन स्वास्थ्य सुविधाओं के अभाव में क्षेत्र की जनता को कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन शासन प्रशासन के स्तर पर पूर्ण रूप से स्वास्थ्य सुविधाएं क्षेत्र की जनता को नहीं मिल पा रही है। क्षेत्रीय जनप्रतिनिधि और राजनीतिक संगठनों के लोगों ने भी क्षेत्र से दूरी बनाए रखी है। ऐसी स्थिति में अब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता समाज सेवा का कर्तव्य निभाते हुए नजर आ रहे हैं। आइसोलेशन सेंटर से लेकर कोविड नाइन्टीन सेंटर तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता लगे हुए हैं। उसी कड़ी में बागली तहसील में बड़े कस्बों को चिन्हित करके और ऐसे गांव जहां ज्यादा मरीज हैं उन गांवों को चिन्हित कर लोगों को वैक्सीन के प्रति जागरूक कर रहे हैं। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
प्रशासन द्वारा अनेकों अनेक संस्थाओं द्वारा संदेश दिया जा रहा है कि सुरक्षित रहें, घर पर रहें, अपने बच्चों का ध्यान रखें। सर्दी खांसी बुखार लगातार आ रही हो तो शासकीय अस्पताल में जाकर कोरोना की जांच कराएं, ताकि अपने छोटे छोटे बच्चों का ध्यान रखें। वो सुरक्षित रहेंगे तो हमारा परिवार सुरक्षित रहेगा।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इस कोरोना चेन को तोड़ने के लिए पूरे देश में अपने कार्य कर रहा है। उसी श्रृंखला में अपने बागली जो आदिवासी क्षेत्र है उसमें भी ये कार्य किया जा रहा है। जहाँ पे हमारे बागली तहसील के बड़े कस्बे हैं उन कस्बों को चिन्हित किया जा रहा है, ऐसे मोहल्लों को चिन्हित किया जा रहा है जहाँ पे ज़्यादा बीमार है या ज़्यादा ऐसे मरीज मिल रहे हैं संदिग्ध, और वहाँ पर सीधा उनको आइसोलेट किया जा रहा है। उसके बाद में खांसी सर्दी वाले मरीजों को चिन्हित करके उनको भी दवाइयों के प्राथमिक उपचार के लिए किट दिए जा रहे हैं। लोगों को साथ ही वैक्सीन लगवाने के लिए भी जागरूक किया जा रहा है, क्योंकि हमारे क्षेत्र में, आदिवासी क्षेत्र में कई प्रकार की भ्रांतियां फैला दी गई है कि ये वैक्सीन लगाने से ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, उनको भी दूर किया जा रहा है। लोगों को बताया जा रहा है कि वैक्सीन ही इसका एकमात्र कारगर उपाय है कि जिसके द्वारा हम इस महामारी पर विजय प्राप्त कर लें।
अभी तक कितने गांवों तक संघ कार्यकर्ता पहुंच पाए हैं?
अभी हमने बारह गांव चिन्हित किए हैं, जिसमें कुछ बड़े कस्बे हैं और कुछ ऐसे गांव जहां पर संक्रमण ज़्यादा फैला हुआ है, वहां पर सैनिटाइज़र किया जा रहा है और ऐसे घर और ऐसे लोगों की सूची बनाई जा रही है जो मरीज हैं और उनको आइसोलेशन घर पे ही किया जा रहा है और ज़्यादा गंभीर मरीजों को इंदौर, देवास या हाटपिपलिया बागली के हॉस्पिटलों में भेजा जा रहा है और तमाम प्रकार से उनका सहयोग किया जा रहा है ताकि इस चेन को तोड़ के और हमारा देश इस कोरोना महामारी पर विजय प्राप्त कर ले।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।